एवरीवन, तो नाउ ऑलरेडी इस चैप्टर का बहुत सारा पार्ट बन चुका है, ठीक है। तो ये फाइनल पार्ट है, ठीक है, जिसके अंतर्गत अपन ये चैप्टर को फिनिश करेंगे, ठीक है। तो लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था, वात और पित्त के जो गुण हैं उसकी चिकित्सा वगैरह है, ये अपन लोगों ने देख लिया था। अब इस क्लास में अपन बात करेंगे जो कफ का जो गुण है, ठीक है, और उसका ट्रीटमेंट है, वो अपन बात करेंगे। तो कफ का लक्षण व चिकित्सा में आपको ये वाला श्लोक आपको लर्न करना है कि गुरु शीत मृदु स्निग्ध मधुर स्थिर पिच्छिला श्लेष्मणा प्रस्मयंती विपरीत गुणे गुणा, यानी कि गुरुता, हैवीनेस, ठीक है, वो क्या है, कफ का गुण है। फिर इसके अंदर शीतता यानी कि कोल्डनेस लाना, ये भी कफ का गुण है। मृदुता यानी कि सॉफ्टनेस लाना, ये भी कफ का गुण है। स्निग्धता यानी कि लुब्रिकेशन प्रदान करना, ये भी कफ का गुण है। मधुर मतलब स्वीट, ठीक है, वो भी कफ का गुण है। स्थिर मतलब स्टेबल रहना, ये भी कफ का गुण है। पिच्छिल, ठीक है, हल्का सा क्या है, लुब्रिकेट रहना, ये भी क्या है, कफ का गुण है। तो ये क्या है, कफ के गुण के अंतर्गत बताया गया। तो ये कफ के गुण में बताया गया है कि गुरु शीत मृदु स्निग्ध मधुर स्थिर पिच्छिला, ये क्या है, कफ के गुण है। अब इसके विपरीत जो गुण रहेंगे वो क्या करेंगे, कफ का समन करेंगे, कफ को कम करेंगे। जैसे कि गुरु का उल्टा लघु हो गया, ठीक है, शीत का उल्टा क्या हो जाएगा, उष्ण हो जाएगा। मृदु का उल्टा क्या हो जाएगा, कठिन हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा। स्निग्ध का उल्टा क्या हो जाएगा, रुक्ष हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा। मधुर का उल्टा क्या हो जाएगा, कटु हो जाएगा। स्थिर स्टेबल का उल्टा क्या हो जाएगा, चल हो जाएगा। पिच्छिल का उल्टा क्या हो जाएगा, विशद हो जाएगा। तो ये जो गुण होंगे वो क्या करेंगे, कफ का समन करेंगे, यानी कि कफ को खत्म करेंगे। तो ये श्लोक को लर्न कर लेना, ठीक है, इजी है, ज्यादा कुछ नहीं है इसमें। इस प्रकार से वात पित्त कफ दोष की उत्पत्ति पंचमहाभूत से होती है, और जो पंच पंचभौतिक आहार औषधि, ठीक है, तो यहाँ पे वही चीज बोला गया है कि जो क्या है पंचभौतिक आहार औषधि तथा जिस दोष के विपरीत गुण वाले होते हैं वे उस दोष के गुणों को नष्ट करते हुए उस दोष को शांत कर देते हैं, ठीक है। तो जैसे हमने देखा कि उसके विपरीत गुण वाले होंगे वो क्या है, आहार या औषधि जो भी आप सेवन करोगे, आहार मतलब जो फूड है, ठीक है, औषधि मतलब मेडिसिन, जो भी आप सेवन करोगे उसके ऑपोजिट कैरेक्टर या गुण वाले होंगे, क्वालिटीज वाले होंगे, तो वो उस दोष को नष्ट कर देंगे। कोई भी द्रव्य रस प्रधान होने के कारण रस से, रस से तो कोई विपाक से, तो कोई गुण से, तो कोई क्या है अपने प्रभाव से कार्य करता है। मतलब यहाँ पे अब ये थोड़ा सा लॉजिक वाला चीज है, ठीक है, इसको आप डिटेलिंग सेकंड ईयर में पढ़ोगे। तो जो भी द्रव्य होता है, कोई भी ड्रग होता है, ठीक है, वो क्या है आपका रस के आधार पे काम करता है, या वो मधुर है तो उसके अनुसार काम करेगा, या फिर वो अपने विपाक के आधार पर, डाइजेशन के आधार पर काम करेगा, या फिर अपने गुण के आधार पर, क्वालिटीज के आधार पर काम करेगा, या अपने प्रभाव के आधार पर यानी कि इफेक्ट के आधार पर काम करता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया कि कोई भी जो द्रव्य होता है वो तो रस के अनुसार काम कर सकता है, या फिर विपाक के अनुसार काम कर सकता है, या फिर गुण के अनुसार काम कर सकता है, या प्रभाव के अनुसार अपना जो कार्य है उसको, जो फंक्शन है उसको करता है। तो ये चारों में से कोई भी एक के अनुसार अपना काम को कर सकता है। फिर बोला गया है जैसे कि सहज होता है वो मीठा होता है, पर इसका विपाक जो होता है वो कटु होता है। इस वजह से विपाक कटु होने की वजह से क्या होगा, कटु हमने देखा, ठीक है, तो कटु क्या कर रहा था, कफ को खत्म कर रहा है, कफ के अपोजिट गुण है, तो वही है कि कफ शामक होता है, ठीक है। तो विपाक जो है वो कटु है, इस वजह से ये क्या है, कफ का शमन कर रहा है। इसी वजह से सबके गुण को याद रखना जरूरी है कि आपको अगर गुण याद रहेगा तब आपको पता चल जाएगा कि वात समक है कि पित्त समक है कि कफ समक है। समक मतलब कम करने वाला है, ठीक है। फिर इसके बाद में बात करते हैं साध्य रोगों की चिकित्सा सूत्र के विषय में। तो साध्य रोगों की चिकित्सा सूत्र के विषय में यहाँ पे आपका बताया गया है कि जब देश, जैसे कि भूमि, देह, ठीक है, मात्रा यानी कि बल, अग्नि और काल, इसके विपरीत गुण वाले औषध का प्रयोग युक्तिपूर्वक किया जाता है तब साध्य रोग नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि जो साध्य रोग है वो नष्ट हो जाते हैं जब क्या है, जो देश है, देश के विषय में हमने देखा था, देश मतलब किसको बोला गया है, तो जो पेशेंट है उसका जो शरीर है, ठीक है, उसको अपन देश बोलेंगे। मात्रा मतलब उसका बल कितना है, ठीक है, या उसका डाइजेस्टिव फायर कितना है, इसको। काल, ठीक है, काल मतलब जो आपका पर्टिकुलरली उसका कौन से एज का है, युवा है, वृद्ध है, ठीक है, कि बालक है, या फिर कौन सा सीजन चल रहा है, इसके विपरीत वाले जब औषधि का प्रयोग करेंगे, ठीक है जी, यानी कि जो डिसीज हुआ है उसके विपरीत गुण वाले औषधियों का प्रयोग किया जाता है तो साध्य रोग नष्ट हो जाता है, ठीक है। तो साध्य जो रोग हुआ है, जो भी डिसीज उत्पन्न हुआ है, वो पूर्ण रूप से खत्म हो जाएगा और पेशेंट क्या है, स्वस्थ हो जाएगा, ये यहाँ पे बताया गया है। और असाध्य रोगों की चिकित्सा का उपदेश नहीं किया गया है, तो मतलब जो ट्रीटमेंट ट्रीटेबल नहीं है, जिसको अपन ठीक नहीं कर सकते, जैसे कि एचआईवी, ठीक है, तो उनकी चिकित्सा के विषय में आचार्यों ने नहीं बताया है। संहिता में साध्य व्याधि की चिकित्सा का निर्देश करते करने की प्रतिज्ञा है, न कि असाध्य रोगों की। मतलब जो संहिता जब अपन पढ़ते हैं तो इसमें ओनली जो ट्रीटेबल, जो आपका ट्रीटेबल डिसीज उन्हीं का ही ट्रीटमेंट करना है, न कि असाध्य रोगों का। सर्वप्रथम कोई भी रोग साध्य तदंतर याप्य हो जाता है। सबसे पहले क्या है, कोई भी रोग जो होता है वो ट्रीटेबल रहता है, फिर याप्य हो जाता है, ठीक है। मतलब याप्य इन द सेंस वो क्या होगा, थोड़ा और उसका क्रिटिकल हो जाएगा, ठीक है, ट्रीटमेंट। जैसे कि आपने देखा होगा ट्यूबरकुलोसिस, टीबी होता है, ठीक है, तो उसमें आपने देखा होगा डोज की कोर्स चलता है, पहले छह माह चलता है, लेकिन अगर पेशेंट तीन माह में अगर कर दिया और छोड़ दिया, फिर उसको और क्रोनिक हो जाता है, तो वो क्या है, याप्य हो जाता है, उसमें उसको फिर और हैवी डोज वाला मेडिसिन देना पड़ता है, तो वो चीज को बोला गया, ठीक है, उसकी क्रोनिसिटी और बढ़ जाती है, उसे अपन बोलेंगे याप्य। फिर बोला गया है कुछ दिनों तक चिकित्सक द्वारा चलाया जा, यहाँ पे बोला गया है कुछ दिनों तक चिकित्सा द्वारा चलाया जा सकता है, इस, इस, इसी अंतिम स्थिति में असाध्य है, क्योंकि इसमें अरिष्ट लक्षणों की उत्पत्ति हो जाती है। मतलब याप्य रोग जो होता है उसमें कुछ दिनों तक अपन ट्रीटमेंट अप्लाई कर सकते हैं, याप्य जो रो, रोग है, जैसे मैंने बोला कि डोज में, ठीक है। अब वो क्या है, सेकंड बार भी अगर मेडिसिन को कंप्लीट नहीं खाया तो वो क्या हो जाएगा, वो असाध्य हो जाएगा, वो उसका अपन ट्रीटमेंट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमने ऑलरेडी फर्स्ट जनरेशन देते हैं, जैसे ट्यूबरकुलोसिस है, ठीक है, उसके ट्रीटमेंट के लिए डॉट्स दे रहे हैं, ठीक है, तो फर्स्ट जनरेशन दे रहे हैं, उसके बाद में उसने तीन माह खाया, छह माह का कोर्स था, तीन माह बस खाया, फिर उसके बाद में क्या होगा, उसका रेजिस्टेंस डेवलप हो जाएगा, तो हैवी डोज देंगे, सेकंड जनरेशन देंगे या थर्ड जनरेशन का देंगे, और उसके बावजूद भी उसने प्रॉपर कोर्स नहीं किया, बीच में ही छोड़ दिया, तो क्या हो जाएगा, वो असाध्य हो जाएगा, यानी कि अंतिम स्थिति में वो असाध्य हो जाएगा अगर उस कंडीशन में किया, क्योंकि क्या है उसमें अरिष्ट लक्षण, अरिष्ट लक्षण मतलब ऐसे लक्षण दिखाई देंगे जिसके वजह से उसकी मृत्यु निश्चित ही है, तो वो दिखाई देने की वजह से जो चिकित्सा करने से जो रोगी है उसकी मृत्यु का अनुमान लगा सकते हैं, तो इसी वजह से वो ट्रीटेबल नहीं रहेगा। तथा किसी आचार्य ने अरिष्ट लक्षणों में रसायन प्रयोग तथा तपस्वी ब्राह्मणों ने जप करने व अरिष्ट नाशक बताया है, ठीक है। तो मतलब ये बताया है कि कई आचार्य ये बोलते हैं कि अरिष्ट लक्षण यानी कि मृत्यु सूचक, यानी कि ऐसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं कि वो आपको लक्षण दिखाई देगा, आगे चल करके पढ़ोगे कि ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो पेशेंट की मृत्यु हंड्रेड परसेंट होगी, ठीक है, वो आपको दिखाई देगा, इंद्रिय स्थान के अंतर्गत पढ़ोगे उसको, ठीक है। तो ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो उसकी मृत्यु निश्चित है, ऐसा वाले लक्षण को अरिष्ट लक्षण कहते हैं। तो उस कंडीशन में भी कई आचार्य ये बोलते हैं कि रसायन का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि आपका च्यवनप्राश वगैरह हो गया। कई तपस्वी ब्राह्मण जो होते हैं वो बोलते हैं कि जप वगैरह मंत्र वगैरह का प्रयोग करना चाहिए, इससे क्या है वो अरिष्ट जो है वो नष्ट हो जाता है। बट कुछ आचार्य जो मानते हैं ये जो अरिष्ट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, यानी कि ये जो लक्षण आपको दिखाई देते हैं ना, ये आप बोल रहे हो ना कि नष्ट हो जा रहे हैं अरिष्ट सूचक लक्षण, यानी कि पेशेंट को अपन क्योर कर ले रहे हैं, बचा ले रहे हैं, तो उसके आधार पर कुछ आचार्य बोल रहे हैं कि अरिष्ट जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका नित्य अरिष्ट जिसमें मृत्यु होगी ही होगी, वो पेशेंट का डेथ होगा ही होगा। एक होता है अनित्य अरिष्ट जिसमें अपन क्या करेंगे, जप तप इसके द्वारा उसको दूर कर सकते हैं। मतलब आप जो बोल रहे हो ठीक बोल रहे हो, ऐसा करके बोला है आचार्यों ने कि अरिष्ट सूचक लक्षणों को अपन हटा सकते हो, उसके पेशेंट की मृत्यु को टाल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि एचआईवी है, ठीक है, तो उसमें अपन क्या है उस पेशेंट की मृत्यु को टाल रहे हैं, लेकिन वो क्या है क्योर नहीं कर रहे हैं उससे अपन, ठीक है। तो वही चीज बोला गया कि कुछ होता है ऐसा नित्य होता है जिसमें उसकी मृत्यु होगा ही होगा। जैसे कि अभी एक नया जनरेशन है सर्वाइकल कैंसर हुआ, ठीक है, तो उसका भी प्रॉपर अभी ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, तो उसमें उसकी मृत्यु निश्चित ही है, ठीक है। लेकिन कुछ है जैसे कि आपका एचआईवी, तो उसको अपन क्या कर सकते हैं, जब तक के द्वारा उसे अपन दूर कर सकते हैं, इस प्रकार से आपका बताया गया, ठीक है। मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, उसको लिखना नहीं है यहाँ पे, ठीक है। फिर बात करते हैं रस का लक्षण। तो रस का लक्षण यहाँ पे आपका बताया गया, रस के लक्षण में क्या बोला गया उसको अपन देख लेते हैं। तो रसनार्थो रस रसतस्य द्रव्य मापः क्षिति स्थिता निवृत्तो च विशेषे च प्रत्यय खादस्त्रया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये डेफिनेशन है या फिर लक्षण है आपका रस का, कि रसना के अर्थ का नाम ही क्या है, रस है। मतलब टंग के द्वारा, रसना किसको बोला गया यहाँ पे, टंग को बोला गया। इसका अर्थ मतलब जिसको आपका ज्ञान हो रहा है, टंग के द्वारा किसका ज्ञान हो रहा है, आपको टेस्ट का ज्ञान हो रहा है, यानी कि उसका अर्थ, उसी को ही अपन क्या बोलेंगे, रस कहेंगे। अर्थात जीवा, वही बोल दिया, ठीक है, टंग, इसके द्वारा ग्रहण करने वाला, जिसको आपको क्या है सेंस होता है, पता चलता है, उस विषय को, सब्जेक्ट को क्या बोलेंगे अपन, रस बोलेंगे। रस जो होता है वो आहार द्रव्य का आहार द्रव्य होता है, ठीक है। तो आहार द्रव्यों का ही आपको पता है, जैसे आप जितने भी आहार द्रव्य हो उनका ही टेस्ट रहेगा, ठीक है, जिसको आप खा सकते हो उनका ही टेस्ट रहेगा, उनका ही रस रहता है। और ये क्या होता है, जल और पृथ्वी और इसके विशेष ज्ञान से वायु, आकाश व अग्नि का कारण होता है। तो मतलब ये है कि जल और पृथ्वी इसमें प्रमुख रूप से आहार द्रव्यों में जो आपका रस होता है उसका प्रमुख कारण होता है, पर विशेष रूप से वायु और आकाश व अग्नि के कारण ही अपने को पता चलता है। मतलब पंच महाभूत यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, रस के अंतर्गत। ये चीज को आपको याद रखना है।
फिर रस के टाइप्स बताए गए, भेद बताए गए हैं, तो कौन से कौन से हैं, ठीक है। तो रस के आपके भेद है, तो ये श्लोक याद नहीं करोगे तो भी चलेगा, हिंदी भी याद रख लेना कि क्या बोला गया, स्वादु अम्लो अथ लवण कटुक तिक्त एवं च कसायश्चेति सड़, यहाँ पे बोला गया सड़को अरसा संग्रह स्मृता, ठीक है। तो रसा नाम संग्रह स्मृता अर्थात स्वादु यानी कि मधुर, ठीक है, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त और कसाय, ये क्या है, छह प्रकार के आपके रस बताए गए। तो मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय, ये क्या है, छह प्रकार के रस बताए हैं आचार्य चरक ने। तो इसको आपको नाम का ऐसे ही याद रखना है कि मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय, ठीक है, हिंदी याद रखना इसका। इसके बाद में बात करते हैं आयुर्वेद में जल अव्यक्त रस माना गया है। तो जो आयुर्वेद में जो जल होता है उसका कोई प्रॉपर रस नहीं होता, वो क्या है, अव्यक्त है, जिसके साथ में अपन मिलाएंगे वो उसके समान वो मीठा हो जाएगा, इस वजह से, ठीक है, या खट्टा हो जाएगा, तो वो क्या है, अव्यक्त रस है। फिर रसों के कार्य बताए गए, ठीक है, तो क्या क्या काम को करता है, इसमें कौन से कौन से दोषों का इन्वॉल्वमेंट होता है, ये कौन से महाभूत होते हैं, उसको अपन देख लेते हैं, ठीक है। तो ये फ्लो चार्ट से आपका एक क्वेश्चन बनेगा एमसीक्यू, ठीक है, तो उसको आपको याद रखना है। जैसे कि अपन बात करें मधुर रस, तो मधुर रस में कौन सा महाभूत प्रधान होता है, तो जल और पृथ्वी प्रधान होता है। तो याद रखना मधुर रस में क्या है, जल और पृथ्वी है, ठीक है। तो जल और पृथ्वी, जेपी जो है वो मधु है, ठीक है, जेपी कैसा है, मधुर लड़का है, ठीक है। तो जेपी नाम का जो लड़का है वो मधुर है, ठीक है, ये चीज याद रखना। अब ये क्या करते हैं, मुख्य रूप से मधुर रस क्या कर रहा है, वात और पित्त का क्या कर रहा है, समन कर रहा है। तो वात और पित्त को कम करने वाला होता है कौन सा, मधुर रस, लेकिन कफ को बढ़ाने वाला होता है, ठीक है। तो ये चीज को आपको याद रखना है कि क्या कर रहा है जेपी जो है, जेपी क्या है, थोड़ा सा मोटा है, ठीक है, यानी कि कफ उसमें बढ़ा हुआ है, तो क्या है, वात पित्त को कम करने वाला है और कफ को बढ़ाने वाला है, ठीक है, क्योंकि वो क्या है, मीठा चीज को ज्यादा खाता है। जैसे ही आप देखो, आप जलेबी वगैरह या मीठा चीज ज्यादा खाते हो, ठीक है, तो क्या होता है, आपके शरीर में ओबिसिटी आता है, तो कफ का लक्षण आपको देखने को मिलेगा, तो कफ बढ़ता है, जबकि वात और पित्त जो है वो कम होते हैं, ये आपको बताया गया है। तो ये याद रखना, ये जेपी के विषय में बताया गया, यानी कि जल और पृथ्वी महाभूत मधुर रस प्रधान होता है। फिर अम्ल रस जो होता है उसके अंतर्गत कौन सा महाभूत होता है, तो पृथ्वी और अग्नि महाभूत होता है, ठीक है। तो पृथ्वी और अग्नि महाभूत किसके अंतर्गत होते हैं, तो अम्ल रस में होता है, तो पी पीए, ठीक है। तो पृथ्वी और आपका अ-, अग्नि महाभूत किसके अंतर्गत है, आपका अम्ल रस के अंतर्गत है। इसमें ये क्या करता है, तो वात का शमन करता है, लेकिन पित्त वो वात को कम कर रहे हैं और पित्त और कफ को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज याद रखना, ये अम्ल रस के लिए बताया गया है, तो अम्ल रस में ये चीज जो है आपको देखने को मिलेगा। फिर लवण रस जो होता है वो क्या कर रहा है, तो लवण रस जो है वो आपका जे हो गया, ठीक है, तो लवण रस चला गया, ठीक है, तो लवण रस चला गया, तो ये भी सिमिलर काम करेगा कि वात को क्या करेगा, कम करेगा और पित्त और कफ को बढ़ाएगा, ठीक है। तो आपका अम्ल और लवण दोनों सिमिलर काम कर रहा है, बट पृथ्वी महाभूत और अग्नि महाभूत किसमें है आपका, अम्ल में है, और जल और अग्नि महाभूत आपके लवण में है। ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट अपन बात करते हैं कटु रस। तो कटु रस क्या कर रहे हैं, तो इसमें आपका महाभूत कौन सा होता है, तो वायु और अग्नि, ठीक है, वायु और अग्नि महाभूत होता है। तो वायु और अग्नि ये महाभूत होता है कटु रस में। ये क्या काम करता है, तो ये कफ को कम करता है, ठीक है, लेकिन पित्त और वात को बढ़ाता है। अब यहाँ पे ये जो बहुत हो गया, ठीक है, ऐसा करके बोल दिया, ठीक है, वात ने, अब वात जो है अब मैं बढ़ूँगा, बहुत बार मेरे को कम कर दिया हो, ऐसा समझने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, वात अभी तक कम होता जा रहा था तो ये इसका बर्दाश्त से बाहर हो गया, ठीक है। तो कटु रस में क्या हो गया, अब आपका वात अपने आप को बढ़ाएगा, तो वात जो है वो पित्त के जगह में आ गया और कफ को भेज दिया इधर, ठीक है, तो कफ कम करेगा कौन सा, कटु रस, और पित्त और वात को बढ़ाएगा कौन, कटु रस, ठीक है। तो ये चीज याद रखना, जिसमें वायु और अग्नि महाभूत प्रधान होते हैं। फिर बात करते हैं तिक्त रस के विषय में। तो तिक्त रस जो होता है उसमें क्या है, वायु और आकाश महाभूत, ठीक है, आकाश महाभूत की अधिकता होती है। तो वायु और आकाश महाभूत की अधिकता किसमें होती है, तो तिक्त रस में। और ये क्या काम करते हैं, तो यहाँ पे आपका जो है पित्त को भी भेज दिया इधर, तो पित्त और कफ को कम करेगा और वात को क्या करेगा, बढ़ाएगा, ठीक है, यानी कि प्रकोपित करेगा। तो ये क्या है, तिक्त रस के लिए बोला गया है कि वात को बढ़ा रहे हैं और पित्त और कफ को कम कर रहे हैं। फिर कसाय रस के विषय में बात कर लेते हैं। तो कसाय रस में आपका क्या है, वायु और पृथ्वी महाभूत है, ठीक है, तो वीपी है। तो वीपी जो है वो क्या है, कसाय रस के लिए बताया गया है, जो मेनली क्या करते हैं, सिमिलर काम करते हैं, पित्त और कफ को क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं और वात को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका कसाय के लिए बताया गया। तो इसको आपको फ्लो चार्ट को इसका कुछ ऐसा ट्रिक व्रिक आप यूज मत करते हुए सिंपल सा याद रखना, ठीक है, क्योंकि इससे एक एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आपका बनेगा ही बनेगा। और बाकी अगर कुछ ट्रिक वगैरह बताना रहा, ठीक है, तो मैं आपको बाद में बताऊँगा या फिर नोट्स में आपको शेयर करूँगा जो ट्रिक है, ठीक है, पर अभी नहीं बताऊँगा, क्योंकि अगर अभी से मैंने कोई आपको ट्रिक वगैरह बताना शुरू कर दिया तो आप ट्रिक के चक्कर में चले जाओगे और बाद में उसका डिकोडेशन आपको आएगा नहीं। तो इसी वजह से अभी मैं कोई भी आपको जो कोड वगैरह है वो नहीं बताऊँगा, आपको इसको अभी ऐसे ही लर्न करना है, ठीक है। लर्न नहीं होता या फिर आप दो तीन बार जब पढ़ लोगे, जब आपके दिमाग में सेटअप हो जाएगा, फिर मैं इसके लिए कोई कोड आपको बताऊँगा, ठीक है। फिर बोला गया यहाँ पे मधुर अम्ल लवण, ये क्या कर रहे हैं, वात दोष को, तथा कसाय मधुर तिक्त, ये क्या है, पित्त दोष को, कटु कषाय तिक्त, ये क्या है, कफ दोष को शांत करते हैं। तो ये चीज याद रखना कि मधुर अम्ल लवण, ठीक है, तो मधुर अम्ल लवण वात दोष को कम कर रहे हैं, कषाय मधुर तिक्त पित्त दोष को, और कषाय कटु तिक्त कफ दोष को शांत करते हैं, कम करते हैं। ये यहाँ पे आपका बताया गया, तो इसको भी यहाँ पे याद रखना। फिर इसके बाद में प्रकोपित किसको किसको कर रहे हैं, ठीक है, तो याद रखना कि जो कटु तिक्त और कसाय है, नीचे के कटु तिक्त कसाय, ये वात को प्रकोपित कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। कटु अम्ल लवण ये क्या कर रहे हैं, पित्त को बढ़ा रहे हैं, और मधुर अम्ल लवण, ठीक है, तो मधुर अम्ल लवण ये क्या कर रहे हैं, कफ को बढ़ा रहे हैं। तो मधुर अम्ल लवण कफ को प्रकोपित कर रहे हैं, कटु अम्ल लवण पित्त को प्रकोपित कर रहे हैं, और कटु तिक्त कसाय वात को प्रकोपित कर रहे हैं। तो ये चीज को थोड़ा याद रखना है, इससे भी क्वेश्चन बनेगा। फिर द्रव्यों का वर्गीकरण बताया गया है, ठीक है, जो आपके द्रव्य है उसका वर्गीकरण आपका बताया गया, जो आपका ऑलरेडी पदार्थ विज्ञान से रिलेटेड भी टॉपिक है। तो यहाँ पे प्रभाव भेद के आधार पे अपन द्रव्य के टाइप देखें, ठीक है, प्रभाव मतलब उसके इफेक्ट के आधार पे जो द्रव्य है उसके टाइप देखें तो तीन प्रकार के बताए गए। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के यहाँ पे द्रव्य बताए गए हैं, वो अपन देख लेते हैं।
कौन सा कौन सा है? तो एक आपका है दोष प्रशमक द्रव्य, ठीक है, एक है आपका धातु प्रदूषक द्रव्य और एक है आपका स्वास्थ्य के लिए हितकर। तो एक क्या है दोष प्रशमक द्रव्य, ठीक है, यानी कि दोष का कम कर रहा है, प्रशमन कर रहा है, वो द्रव्य है। जैसे कि तैल जो है वो वात को कम करता है, ठीक है, घी जो है वो पित्त को कम करता है और मधु जो है वो कफ को कम कर रहा है, मतलब कम कर रहा है, इसी वजह क्या बोले प्रशमक द्रव्य। तो दोष को कम कर रहा है ना, वात पित्त कफ इन दोष को कम कर रहा है, इसी वजह से दोष प्रशमक द्रव्य के अंतर्गत एग्जाम्पल में आ जाएगा। तैल जो है वो वात को कम करता है, घृत पित्त को कम करता है, मधु जो है वो कफ को कम करता है। तो ये क्या है दोष प्रशमक द्रव्य के होंगे, ठीक है। फिर इसी प्रकार धातु प्रदूषक द्रव्य, तो धातु को प्रदूषित कर रहा है, जैसे कि अपन बात करें दही जो है वो क्या है, दही वृद्ध भोजन, ठीक है, उड़द या सरसों, ये क्या करते हैं धातु को प्रदूषित करते हैं। जो आपके रस रक्त आदि जो धातु है उनको क्या है, दही हो गया, ठीक है, इसके अलावा वृद्ध भोजन हो गया, उड़द हो गया, सरसों हो गया, इनका सेवन करने से जो धातु है रस रक्त आदि जो धातु है वो प्रदूषित होते हैं। ये यहाँ पे ये धातु प्रदूषक द्रव्य के एग्जाम्पल हो गए। फिर स्वास्थ्य के लिए हितकर या हितकारी जो द्रव्य है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए इम्यूनिटी को और बूस्ट करते हैं या फिर आपके शरीर के लिए हितकर है, तो ऐसे द्रव्य जो क्या है दोषों को भी बढ़ा नहीं रहे, ठीक है, न ही क्या है धातुओं को प्रदूषित कर रहे हैं, ऐसे द्रव्यों को स्वास्थ्य के लिए हितकर बोलेंगे। जैसे कि आप रोज रोटी खाते हो, जौ हो गया, गेहूं हो गया, गाय का दूध हो गया, वाजीकरण द्रव्य हो गया, षष्ठी चावल हो गया, जांगल मांस हो गया, तो ये क्या करते हैं स्वास्थ्य के लिए हितकर होते हैं, ठीक है। तो ये क्या है आपके इम्यूनिटी या फिर आपके शरीर को बनाए रखने के लिए जरूरी है, तो ये स्वास्थ्य हितकर द्रव्य कहलाएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया प्रभाव भेद के आधार पे। फिर आपको पूछा जाएगा उत्पत्ति भेद के आधार पे द्रव्य के कितने टाइप हैं, तो उत्पत्ति भेद के आधार पे जो द्रव्य होते हैं उसके तीन टाइप बताए गए हैं। कौन सा कौन सा, तो जांगम, औद्भिद और पार्थिव, ठीक है। तो जांगम किसको बोलेंगे, तो जांगम मतलब जो जंतु वगैरह है, ठीक है, उनसे जो प्राप्त होगा, जो भी एनिमल्स हैं उनसे जो प्राप्त होगा उसे अपन जांगम बोलेंगे। जैसे कि हनी हो गया, शहद हो गया, दूध हो गया, दूध से ही बनता है दही, ठीक है, या फिर रक्त हो गया, या फिर मांस हो गया, ये सभी क्या आपके पशुओं से प्राप्त हो रहे हैं, एनिमल से प्राप्त हो रहे हैं, तो ये जांगम द्रव्य के अंतर्गत आएंगे। औद्भिद द्रव्य मतलब जो आपके प्लांट से प्राप्त होते हैं वो आपके औद्भिद कहलाएंगे, जैसे कि आपका वनस्पति हो गया, विरुद्ध हो गया, औषध हो गया, ठीक है, और वनस्पति हो गया, तो ये क्या है वनस्पति के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, वनस्पति, विरुद्ध, वनस्पति, औषध, ये आपको याद रखना है। और पार्थिव द्रव्य, तो पार्थिव द्रव्य मतलब जो चट्टानों से या फिर अपन जो मिट्टी वगैरह उनसे आपको प्राप्त होता है, वो जो यानी कि पृथ्वी से प्राप्त होता है वो आपको पार्थिव द्रव्य, जैसे कि सोना हो गया, लोहा हो गया, चांदी हो गया, ये क्या है पार्थिव द्रव्य के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। ये क्या है उत्पत्ति भेद के आधार पर जो द्रव्य है उसके तीन प्रकार इस प्रकार से बताए गए। फिर द्रव्यों का जो आपका परिगण परिगणना जो है वो यहाँ पे आपका किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है मूलिनी जो द्रव्य है उसके विषय में बताया गया है, ठीक है। तो मूलिनी द्रव्य जिसका मूल प्रयोग किया जाता है। अब मूलिनी द्रव्य किसको बोलेंगे, मूलिनी द्रव्य मतलब जिसका अपन रूट ही प्रयोग करेंगे, कोई भी अपन प्रिपरेशन बना रहे हैं या फिर कोई भी इसका सिर्फ रूट मूल का ही प्रयोग कर रहे हैं तो उसे अपन क्या बोलेंगे, मूलिनी द्रव्य कहेंगे। और इनका संख्या कितना बताया गया तो सोलह बताया गया, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना। मूलिनी द्रव्य किसका, किसको बोलते हैं, तो जिसका मूल यानी कि रूट को अपन प्रयोग कर रहे हैं किसी भी प्रक्रिया के लिए या फिर किसी पेशेंट को देने के लिए, ठीक है, उसके शरीर में कोई भी एक एज अ ड्रग के रूप में, ठीक है, उसका मूल का यूज कर रहे हैं तो वो मूलनी द्रव्य है। जैसे कि आपके इसकी संख्या कितनी है, सोलह है, ठीक है, सिक्सटीन है। फिर फलनी द्रव्य, तो जिसका क्या है, फलनी, फलनी मतलब फ्रूट का यूज कर रहे हैं, फल, फल का प्रयोग कर रहे हैं, उसे अपन फलनी द्रव्य कहेंगे। इनकी संख्या कितनी बताई है, उन्नीस बताई गई। तो मूलिनी द्रव्य सोलह और क्या है, फलनी द्रव्य, फल ज्यादा होते हैं ना, मूल कम होता है, आप ये समझो, ठीक है। तो जो ज्यादा रहेगा, मूल एक ही रहेगा, ठीक है, एक रूट रहेगा, ठीक है, और फल बहुत सारे रहेंगे, तो फल वाला जो रहेगा वो उन्नीस रहेगा और मूलिनी मूल वाला जो रहेगा वो सोलह रहेगा, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा महास्नेह जो होता है, महास्नेह जैसे कि घृत, तैल, वसा, मज्जा, ठीक है, ये क्या है आपके चार प्रकार के हैं, तो ये आपका बताया गया है घृत, तैल, वसा, मज्जा, महास्नेह, इसके चार प्रकार हैं। लवण जो होता है तो पांच प्रकार के लवण होते हैं, ठीक है, आपको सैंधव, सवर्चर, वीर, सामुद्र, ये जो है पांच प्रकार के लवण होते हैं। मूत्र जो होता है वो आठ प्रकार के होते हैं, तो आठ प्रकार के जो पशु है उसका ही मूत्र अपन क्या है प्रयोग करते हैं, ठीक है, किसी भी औषधि निर्माण के लिए। फिर दूध जो होता है वो आपके आठ प्रकार का होता है, तो आठ प्रकार के जो आपके पशु हैं उनके ही दूध अपन यूज कर सकते हैं, ठीक है, वो अष्ट वर्ग के दूध कहलाते हैं। तो ये चीज को भी थोड़ा सा याद रखना, अगर कभी पूछ दिया जाए महास्नेह कितने हैं, चार है, लवण पांच है, ठीक है, मूत्र अष्टक है और दुग्ध अष्टक है, ये आपको याद रखना है। शोधन वृक्ष जो होते हैं वो छह होते हैं, ठीक है, ये कहे गए हैं। जो वैद्य इन औषधियों का रोगों में प्रयोग करना जानता है वही आयुर्वेद शास्त्र का ज्ञाता है। मतलब ये मूल्य फलनी द्रव्य हो गया, महास्नेह हो गया, लवण हो गया, अष्टमूत्र अष्ट दूध हो गया, ठीक है, तथा छह प्रकार के जो शोधन वृक्ष है इनका प्रयोग करना जो भी वैद्य जानता है वही क्या है आयुर्वेद शास्त्र को अच्छे से जानता है, वही उसका ज्ञाता है, ये यहाँ पे बताया गया। फिर बताया गया औषधि और चिकित्सक के विषय में, तो औषधि और चिकित्सक के विषय में क्या बोला गया उसको अपन देख लेते हैं। तो औषधि और चिकित्सक मतलब मेडिसिन एंड डॉक्टर्स, उसके विषय में बताया गया कि औषधि औषधि नाम नाम रूपाभ्य जानते हजापे वनो अविपाश्य गोपाश्य ये चा अन्य वनवासीना। अर्थात यहाँ पे ये बोला गया है कि जो वन में बकरियों का, भेड़ों, या फिर यहाँ पे बोला गया है जो वन में बकरियों का, भेड़ों का या गायों का पालन करने वाला होता है, ठीक है, इसके अतिरिक्त जो वन जो वनवासी मनुष्य होता है वे औषधियों के नाम रूप इसको जानने वाले होते हैं, इसलिए उन लोगों के संपर्क में इस उपस्थित रह करके औषधियों का नाम व स्वरूप को जानना चाहिए। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया औषधि नाम रूपाभ्यम जानते हैजो वन हजयप वना, अर्थात यहाँ पे अपने को जो है चिकित्सक को क्या करना चाहिए, ठीक है, जो भी भेड़ बकरी को चराते हैं उनको क्या है अच्छे से पता रहता है कि कौन सा प्लांट क्या है कैसा है, ठीक है, उनको पालन करने वाला होता है उनको अच्छे से पता होता है, या जो वन में रहते हैं उन मनुष्य को औषधि का अच्छे से ज्ञान रहता है, ठीक है, उनका रूप कैसा होता है, तो उनके संपर्क में रह करके या उन लोगों के साथ में रह करके जो औषधि है उसके नाम वगैरह को जानना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बोला गया है। फिर यहाँ पे आपका नेक्स्ट आपका बोला गया केवल औषधि का नाम या स्वरूप को जानने से औषधि का पूर्ण ज्ञान नहीं होता है। जब तक, ठीक है, तो उसका नाम जान लेने से या उसका स्वरूप कैसा दिखता है उसको जान लेने से औषधि का पूर्ण ज्ञान नहीं हो सकता है। पूर्ण ज्ञान के लिए क्या है, औषधि का सम्यक योग आपको बनाना आना चाहिए कि प्रॉपर जो आपका प्रिपरेशन कैसे करके उसको मेडिसिन में तब्दील करना है, इसका आपको आना चाहिए सम्यक योग करके, ठीक है, रोगों के अनुसार किस प्रकार से अपने को उसको संयोग करके उसको पेशेंट को देना है, ये सभी चीजें आना चाहिए और उसके गुण कर्म इत्यादि जो है परिचय अवश्य होना चाहिए। तो ये क्या है आपका औषधि और चिकित्सक के लिए बताया गया है, ठीक है। तो ये चीज थोड़ा सा याद रख लेना, ठीक है, उसका श्लोक याद नहीं करना बट थोड़ा सा ये इस प्रकार का जो वर्णन है वो चरक में किया गया है, ये आपको याद रखना है। फिर बताया गया तत्व विधेयते, सॉरी तत्वविद या फिर तत्वेता, इसमें आपका क्या बोला गया है कि औषधियों के स्वरूप आदि को न जानने वाला भी व्यक्ति यदि उनके प्रयोग का ज्ञाता रखता है, ज्ञान रखता है, तो उसे औषधि का तत्वा तत्वविद कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि तत्वविद किसको बोलेंगे कि जो क्या है औषधियों का स्वरूप के बारे में नहीं जानता है कि वो औषधि कैसा दिखता है, ठीक है, लेकिन उसके प्रयोग कैसा करना है वो जानता है, तो उसे अपन क्या है औषधि का तत्वविद कहेंगे। जो वैद्य भली भांति औषधियों का संबंध को जानता है, अर्थात जो वैद्य द्रव्य के रस कैसे रहता है, गुण कैसा रहता है, वीर कैसा रहता है, विपाक कैसा रहता है या प्रभाव कैसा रहता है, ठीक है, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी अभी बताया है, ठीक है, इसके पहले वाले लेक्चर में। तो इत्यादि के बारे में जो वैद्य है यानी कि जो आपके डॉक्टर है वो जानता है, तथा रोग रोगी की जो प्रकृति है, ठीक है, वो कैसी है, उसका एज कितना है, उसका साम्यावस्था कितना है, इनके बारे में जानता है, यानी कि दसवीं परीक्षा आगे चल करके पढ़ोगे, ठीक है, ये आपका जो हिस्ट्री टेकिंग जिसको बोलते हैं, ठीक है, उसके बारे में अच्छा से जानता है, अच्छा से कर सकता है, इन सभी भावों का ध्यान रखता है और औषधि का प्रयोग करता है, यानी कि प्रॉपर हिस्ट्री टेकिंग करके मेडिसिन उसको दे रहे हैं, तो उसे क्या है उत्तम चिकित्सक यानी कि अच्छा डॉक्टर, उत्तम जो डॉक्टर है वो बोलना चाहिए। न जा, न जानी हुई औषधि उसी प्रकार प्राणघाती होती है, मतलब अगर आप कोई मेडिसिन के बारे में अच्छा सा नॉलेज नहीं रखते हो तो वो शरीर में उसी प्रकार प्राणघाती होता है जिस प्रकार विष, शस्त्र, अग्नि व इंद्र का वज्र प्राण को हर लेते हैं, ठीक है। तो ये आपका बताया गया कि अगर आप मेडिसिन के बारे में नहीं जानते हो और कोई भी पेशेंट को मेडिसिन दे दिए तो उस पेशेंट के लिए उसी प्रकार हानिकारक होता है जिस प्रकार वज्र हो गया, शस्त्र हो गया, कोई भी आपका इंस्ट्रूमेंट जो आपके नुकीले जो आपके शस्त्र होते हैं, ठीक है, जिससे अपन सर्जिकल जो प्रोसीजर वो करते हैं, या अग्नि हो गया, ठीक है, आग हो गया, या इंद्र का वज्र हो गया, इसको अगर एक बार शरीर में प्रयोग किया जाता है तुरंत प्राण को हल लेता है, ठीक है। उसी प्रकार अविज्ञान जो औषधि होता है उसको बताया गया है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इस प्रकार का वर्णन किया गया है। इसके विपरीत विज्ञात या जानी हुई औषधि अमृत के समान प्राण रक्षक होती है। तो इसके विपरीत जो होता है विज्ञात मतलब जो जानी हुई जो औषधि होती है वो अमृत के समान प्राण की रक्षा करता है। जिस औषधि का नाम, स्वरूप, ठीक है, गुण तीनों ज्ञात हो अथवा ज्ञान ना हो लेकिन उसका प्रयोग प्रयोग भी ज्ञात नहीं हो तो वो क्या है, अनर्थकारी है। तो यहाँ पे बोला गया है तेज विष का भी सम्यक प्रकार से संयोग करने से वो क्या है, औषधि के समान श्रेष्ठ होता है। मतलब ये यहाँ पे आपका बताया गया है, जैसे कि आपको अगर किसी भी चीज का नाम, गुण, ये सभी चीज के बारे में पता नहीं है, औषधि के बारे में, मेडिसिन के बारे में, ठीक है, या उसका सम्यक उपयोग कैसे करना है, तो वो क्या है आपके लिए अनर्थकारी होगा, ठीक है, आपके लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन आप, क्योंकि क्या होता है, कई विष होते हैं, कई पॉइजन होते हैं, ठीक है, वो क्या है उसी के एंटीडोट का काम करते हैं, ठीक। वही चीज यहाँ पे बताया गया कि कई जो विष होते हैं उसका सम्यक रूप से अपन प्रयोग करेंगे तो वो क्या है, औषधि के समान लाभकर होते हैं। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया। फिर मूर्ख वैद्य की निंदा बताया गया। तो मूर्ख वैद्य की निंदा के विषय में क्या बोला गया उसको अपन देख लेते हैं। तो मूर्ख मूर्ख वैद्य की निंदा से रिलेटेड ये एक आपका लाइन आता है, कुरियन कुरियन यहाँ पे आपका बोला गया है कुरिया निपतितो मूर्धा सशे वसवासिना वासिनी सशे आतुरम कुर्यात स्वम गया औषधम। अर्थात यहाँ पे ये बोला गया है कि देवराज इंद्र का वज्र यदि सिर पर गिर जाता है तो शायद मनुष्य का जो जीवन है वो शेष रह जाएगा, ठीक है। मतलब देवराज इंद्र जो है अगर वो अपने वज्र जो रहता है आपको पता ही है, ठीक है, देव इंद्र, इंद्र का मतलब वज्र को पकड़ देते हैं, उसके अगर वज्र अगर गिर गया तो शायद चांसेस है कि आप बच भी जाओगे। लेकिन अगर मूर्ख वैद्य है जिसको कोई भी ज्ञान नहीं है, ठीक है, अगर उसकी औषधि अगर आप ले लोगे तो आयु जो है बिल्कुल भी शेष नहीं रहेगा, ठीक है, वो उस प्रकार जो है मारक होता है। ये जो है उन्होंने तुलना की है चरक ने कि अगर इंद्र का वज्र गिर जाएगा, ठीक है, तो आप थोड़ा बहुत बच भी सकते हो, आपका चांसेस है। लेकिन अगर वही है कि अगर मूर्ख वैद्य ने आपको औषधि दे दिया और उसका आपने सेवन कर लिया तो चांसेस नहीं है कि आप बच पाओगे। फिर मूर्ख वैद्य से संपर्क ना करें उसके विषय में बताया है, क्या बोला गया है मूर्ख वैद्य से संपर्क ना करें उसके विषय में कि अपने को ज्ञानी समझने वाला जो वैद्य क्या करता है, दुखी हो, दुखी रोगों के कारण सैया पर पड़े हुए जो रोगी है उसको बिना कुछ समझे हुए दवाई दे देते हैं, उसे धनहीन पापी मृत्यु तुल्य मूर्ख वैद्य से बातचीत करने पर भी मनुष्य जो है वो नरक की भांति, मतलब नरक में चला जाता है। ये यहाँ पे आपका बताया गया है, ठीक है। तो क्या है कि ये ऐसा होता है ना कि जो जानते भी नहीं और अपने मन से कोई भी मेडिसिन दे दिए, ठीक है, तो वो उसको क्या है, वो धनहीन पापी जो वैद्य है उससे अगर बातचीत भी कर रहे हो तो वो क्या है, नरक के भांति होता ही यहाँ पे बताया गया है। भयंकर सर्प विष अथवा उबलता हुआ जो तालाब होता है, ठीक है, या फिर तालाब बोलता हूँ, तांबा जो है वो पी लेना अच्छा है। मतलब उससे बात करने से ज्यादा बेटर ये है, इतना क्रिटिसाइज किया है चरक ने कि आप उस वैद्य से बात ही मत करो अगर ऐसा कोई मेडिसिन दे रहा है जो जान ही नहीं रहा है, ठीक है। अगर उससे ज्यादा बेटर है कि आप कोई विषैले सर्प से अपने आप को ढसा लो, मतलब बाइट करवा लो, ठीक है, और मर जाओ, या फिर उबलता हुआ जो ये बोल सकते हैं तांबा जो होता है वो पी लो, वो ज्यादा बेटर है, ठीक है। या फिर आग में तपे हुआ जो लोहा है वो उसको उसमें क्या है चले जाओ, ठीक है, उसमें अपने आप को गला लो, वो ज्यादा बेटर है। तथा शस्त्र, यहाँ पे बोला गया शास्त्र चिकित्सक का वेश धारण कर रोगी से पीड़ित शरण को आए हुए रोगी को अन्नपान व धन लेना उचित नहीं है। मतलब वो ये है कि वैसे वैद्य से अपने को ट्रीटमेंट नहीं कराना है, इतना बस याद रखना है। ऐसे चिकित्सक को या फिर ऐसा जो वैद्य रहता है उसको क्या है, छद्मचर वैद्य कहा जाता है या ढोंगी वैद्य कहा जाता है, ठीक है। जो अब वैसा आभूषण धारण करता है, दिखाई वैसा दे रहा है, बट वो क्या है, प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं जानता है, उसे अपन छद्मचर वैद्य कहेंगे, ये यहाँ पे बोला गया है। इसलिए वैद्य बनने की इच्छा रखने वाले बुद्धिमान पुरुष को च-, को चाहिए कि वह अपने गुणों की संपत्ति प्राप्त करने, करने में अधिक प्रयत्नशील रहे, जिससे वह मनुष्य को प्राण देने वाले वैद्य बन सके, ठीक है। तो ये चीज है आपकी, ये क्वालिटीज रहना चाहिए। वही औषधि ठीक है और आरोग्य दान, आरोग्य देने में सक्षम है, ठीक है। वही जो है जानने वाला जो होता है वो श्रेष्ठ चिकित्सक होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका वो लगा और वही रोगों से भी मुक्ति दिलाता है विभिन्न प्रकार के। फिर चिकित्सा में सफलता तथा वैद्य का लक्षण बताया गया है। तो चिकित्सा में सफलता और वैद्य का लक्षण यहाँ पे बताया गया है, सम्यक प्रयोग सर्वेशा सिद्धि सिद्धिर ख्याति कर्मणा सिद्धि ख्याति सर्वेशा गुणयुक्ता भीषा कर्म, अर्थात सभी कर्मों में सफलता का प्राप्त होना ही यह जो है सूचित करता है कि कोई इस क्रिया का उचित रूप से प्रयोग की, सभी कर्मों में आप क्या है सफलता प्राप्त कर रहे हो, जब आप ट्रीटमेंट कर रहे हो तो सारी चीजें ठीक हो रही है, ठीक है। तो वो चीज ये डोनेट कर, डिनोट करता है कि आपका क्या है जो चिकित्सा कार्य है वो सफल हुआ है, ठीक है, और चिकित्सक के संपूर्ण गुणों से युक्त हो गए हो आप, ठीक है। तो अगर आपका जो पेशेंट आप ट्रीटमेंट कर रहे हो वो प्रॉपर ठीक हो रहा है, ठीक है, तो वो आपका चिकित्सा के अंतर्गत बताया गया। तो इस प्रकार जो चैप्टर है वो आपका फिनिश होता है, ठीक है। बहुत सारी चीजें थी इसमें और जो चीजें थी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। साथ ही साथ अब एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन यहाँ पे अपन सॉल्व कर लेते हैं जल्दी जल्दी। इससे पहले मैं इसका पासवर्ड बता देता हूँ, सी एच रहेगा, ठीक है। आ, यहाँ पे आपका ये जो है लास्ट पार्ट है, ठीक है, तो एल फाइव सी एच ये आपका इसका पासवर्ड रहेगा, ठीक है। तो एल फाइव सी एच ये आपको टाइप करना है कैपिटल में, ठीक है। तो ये जो पीडीएफ है वो आपका खुल जाएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट अपन बात करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन जल्दी जल्दी अपन देख लेते हैं क्या क्या बताया गया है। जैसे कि यहाँ पे Charaka Samhita में कुल कितनी संभाषा परिषद है, ठीक है, टोटल सात संभाषा परिषद हुए हैं, ठीक है। स्टार्टिंग वाला था क्लास उसमें मैंने फिर था तो दीर्घ जीवितम अध्याय व्याख्या सामा, इसको मैंने बोला था ये जो है आ, इसमें कितने पद हैं ये मैंने नहीं बताया था, तो इसको याद रखना आठ पद है, ठीक है, तो आपका आठ पद है। फिर बोला गया है सामान्य एकत्व क्रम किस वर्ग में ग्रहण किया गया, तो ये आप लोगों ने पढ़ा था किसमें गुण सामान्य में ग्रहण किया गया। फिर इसके बाद नेक्स्ट आपका बोला गया है रिक्त स्थानों की पूर्ति करो तो निवृत्ति च विशेषे च डैश खादस्त्रया, तो क्या बोला गया है आपका प्रत्याय खादस्त्रया। तो ये श्लोक भी कभी कभार अगर टफ हुआ, ठीक है, तो ऐसा टाइप से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, तो प्रत्याय खादस्त्रया। फिर वैसे क्रिया कर्म, ठीक है, तो क्रिया कर्म, तो कर्म आ जाएगा, ठीक है, बी आंसर जाएगा। फिर वायु पित्तम कफस्योति त्रयो दोष शरीरी दोष संग्रह, ठीक है, ये किस, किसने बोला है? तो चरक ने बोला है, ठीक है, तो ये आंसर जाएगा। फिर इसके बाद में निम्नोक्त में से चेतन द्रव्य किसे कहते हैं? तो क्या है आपका इंद्रिय युक्त हो, मनोयुक्त हो, बुद्धि युक्त हो, तो इंद्रिय युक्त होता है उसे अपन चेता चेतन द्रव्य बोलेंगे, तो ए आंसर जाएगा। फिर इसके बाद में आत्रेय के शासन में कितने मूत्र बताए गए हैं? तो अपन लोगों ने अष्टमूत्र अभी देखे, ठीक है, तो अष्टमूत्र हो गए, डी आंसर जाएगा। फिर Charaka Samhita के आदि व्याख्याकार कौन है? तो अग्निवेश नहीं है, द्रव्यबल नहीं है, चरक नहीं है, पुनर्वसु आत्रेय है, ठीक है, ये आंसर जाएगा यहाँ पे। फिर इसके बाद में अपन नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं, तो चरक अनुसार उत्पत्ति भेद से द्रव्य कितने हैं? तो तीन प्रकार के हैं, ठीक है, प्रभाव भेद के आधार पर तीन ही प्रकार के थे। फिर इसके बाद में अपस्मार, उन्माद और गृहहर मूत्र कौन सा है? तो ये चीज थोड़ा सा मैंने नहीं बताया था, इसको आप याद रखना, खर जो मूत्र है, ठीक है, वो आपको बताया गया, खर मूत्र को बोला गया। फिर अपृथक भाव किसको बोला गया है? तो जो आपका पृथक भाव होता है, ठीक है, जो आपको पृथकता उत्पन्न करता है उसे समवाय कहेंगे, ठीक है, अपृथक भाव को समवाय कहते हैं, तो सी आंसर जाएगा। फिर वात शामक रस कौन सा है? तो ये बताया था मैंने मधुर अम्ल लवण, ठीक है, तो मधुर अम्ल लवण क्या है? वात शामक है, ये क्या है? कफ को बढ़ाता है, तो बी आंसर जाएगा। फिर आयु के पर्याय क्या है? तो धारी, जीवित, नित्य, अनुबंध, ये सभी इसके पर्याय थे, तो उपयुक्त सभी आंसर जाएगा, डी आंसर जाएगा। फिर चरक अनुसार प्रभाव भेद से द्रव्य कितने हैं? तो अभी जैसे मैंने बताया तीन है, तो बी आंसर जाएगा। तो इस प्रकार से ये जो पूरा जो टॉपिक है वो आपका आज जो पहला चैप्टर है, ठीक है, वो फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में अपन सेकंड चैप्टर डिस्कस करेंगे, तो अभी के लिए इतना ही, ठीक है, तो फिर थैंक यू।